अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to VocabGram, you learn English with easy lessons. मुझे इस टॉपिक की बहुत रिक्वेस्ट आई है कि मैम having + v3 और being + v3 इसको एक्सप्लेन कर दें। तो आज हम क्या करेंगे, मैं एक शॉर्ट सा ये वीडियो लेसन बनाऊंगी, इसमें मैं आपको इजी एक्सप्लेनेशन बता दूंगी कि जब having के साथ आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो उस जुमले का क्या मतलब बनता है, और जब being के साथ आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो उस जुमले का क्या मतलब बनता है। हम सिंपल यही सीखेंगे और आज के बाद आपको ये आ, जो है कंफ्यूज नहीं करेगा। अच्छा, having के ऊपर, क्योंकि having के बहुत सारे यूजेज हैं, तो उन सब के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है जो मेरे चैनल पे मौजूद है। मैं आपको आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में वो दे दूंगी उसका लिंक, तो आप उस पर देख लीजिएगा, उसमें आपको डिटेल में समझ आ जाएगी। आज मैं छोटा लेसन बनाऊंगी और सिर्फ आप इसको, इसका मतलब जो है ना आप लोगों को उसकी जो बेसिक एक्सप्लेनेशन है वो समझाऊंगी, ताकि आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए कि इसका मतलब क्या बनता है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। तो having + v3 अगर आ जाए तो उसका क्या मतलब होता है। देखिए, हमेशा याद रखिएगा जब इस तरह के जुमले बनते हैं जो स्टार्ट having से होते हैं, उसके बाद आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है वो इस्तेमाल हो रही होती है, तो उसका मतलब होता है कि करने के बाद। ठीक है, आ, जैसे मैं जुमलों में बताती हूँ आपको। जैसे पहला जुमला है having finished हर चोर्स। चोर्स कहते हैं कामकाज को, ठीक, तो कामकाज ख़त्म करने के बाद, ये having फिनिश्ड जो है ना, ख़त्म करने के बाद, having यहाँ पर आपको मतलब देगा जुमले के अंदर करने के बाद क्या चीज़, वो अगला जो वर्ब है ना वो बता रहा होता है जिसकी v3 हम यूज़ कर रहे होते हैं, थर्ड फॉर्म हम यूज़ कर रहे होते हैं। having फिनिश्ड हर चोर्स, अपने काम काज ख़त्म करने के बाद, Sara decided to take a break, तो सारा ने फैसला किया कि वो थोड़ी सी ब्रेक ले ले। ठीक है, तो क्या हुआ, करने के बाद, ये जहन में रखिएगा जब having के साथ v3 आता है। Second, having lost his job, अपनी जॉब खो जाने के बाद, ठीक है, लॉस्ट कर जाने के बाद, खो जाना तो नहीं होगा, मतलब लॉस्ट कर जाने के बाद, मतलब जॉब के छिन जाने के, उर्दू में इस तरह से कह देंगे कि जॉब के छिन जाने के बाद, ठीक है, लॉस्ट हो जाने के बाद Ali started looking for new employment opportunities. तो फिर अली ने क्या किया कि उसने जो नई, अ, जो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ थी, नई जो भी जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ थी, उस, उसको उसने देखना, उसको ढूंढना जो है वो शुरू कर दिया। ठीक है, तो जॉब के खो जाने के बाद या जॉब के छिन जाने के बाद, लॉस्ट हो जाने के बाद। अगला क्या सेंटेंस है, having watched the movie already, मतलब मूवी को पहले, having वॉच्ड मतलब देखे जाने के बाद, क्या देखे जाने के बाद, द मूवी ऑलरेडी, पहले से ही मूवी देखी हुई, मतलब अगर आपने पहले से ही मूवी देखी हुई तो पहले से ही मूवी देखे जाने के बाद, इस तरह से अगर इसका मुहावरा हम तर्जुमा करें, I wasn't interested in seeing it again, तो मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था कि मैं इसको दोबारा देखूं।
ठीक है ना। Having watched that movie already या having वॉच्ड इट ऑलरेडी, मतलब इसको पहले से देखे जाने के बाद I wasn't interested in seeing it again, तो मुझे बिल्कुल भी जो है ना वो इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था कि हम इसको दोबारा देखें। तो ये जहन में रखिएगा कि जो भी जुमला having और वी थ्री के साथ आ रहा होता है तो उस जुमले में हमने कहना होता है कि ये जो काम है ना ये हो चुका है, और इसके हो जाने के बाद जो नेक्स्ट वाला जो, अ, क्लॉज आ रही होती है, जो सेंटेंस आ रहा होता है, उसमें फिर वो, वो वाला काम जो है ना वो बाद में हुआ। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया कि having प्लस वी थ्री कहाँ पर इस्तेमाल होता है, इसका मतलब क्या होता है जब हमने कहना होता है कि इस काम के करने के बाद, ठीक है। अब देख लेते हैं हम जी Being जो है ना वो जब वी थ्री के साथ आ जाए तो उसका मतलब हो जाता है होने पर या जाने पर। इन सेंस में जो है ना वो उर्दू या हिंदी में इस तरह से उसका जो मतलब बनता है उन सेंटेंसेस का। जैसे ये पहला, अ, जुमला है, being praised by his teacher, अपनी टीचर से तारीफ पाए जाने पर। Being प्रेज्ड मतलब तारीफ किए जाने पर, जैसे इस तरह से करें इसको तर्जुमा हमारा कि, अ, टीचर से, के टीचर की तारीफ किए जाने पर अली फेल्ट प्राउड, अली को बड़ा ही प्राउड फील हुआ, ठीक है। तो Being प्रेज्ड मतलब तारीफ किए जाने पर, ठीक है। इसी तरह से जैसे being repaired by the mechanic, mechanic के द्वारा जो है वो प्रिपेयर, अ, रिपेयर होने, अ, होने पर, ठीक है, रिपेयर क्या हुई है, the car would soon be ready for the road again, जो कार है वो मतलब जल्द ही जो है वो रेडी हो जाएगी इस चीज़ के लिए कि आप उसको रोड पे लेके जा सके, ठीक है। तो being repaired by the mechanic, के मैकेनिक के हाथ से या मैकेनिक के द्वारा इस तरह कह लीजिए, मैकेनिक के ज़रिए जो है ठीक हो जाने पर, ठीक है, तो कार जो है वो इस काबिल हो जाएगी कि उसको आप रोड पर ले जाएं, ठीक है। इसी तरह से जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है being ignored by her classmates, अपने क्लासमेट्स के द्वारा जो है वो इग्नोर किए जाने पर Emily felt isolated and lonely. तो एमिली को बहुत ज़्यादा ना अकेला, आइसोलेटेड का मतलब होता है कि आपको, अ, जैसे तन्हा कर दिया गया हो, ठीक है। तो उसको लगा कि वो आइसोलेट कर दिया गया, उसको बिल्कुल, अ, मतलब जिसको कहते हैं ना कॉर्नर कर दिया, अलहदा कर देना, उसको अलहदा किया जाना जो फील हुआ और उसको लोनली फील हुआ, तन्हा फील हुआ, क्योंकि उसको वो उसके जो क्लासमेट्स थे उसको उनके द्वारा जो है उसको इग्नोर किए जाने पर, ठीक है। इस तरह से Being क्लीन्ड रेगुलरली मतलब रोज़ाना सफ-, साफ किए जाने पर the house always look neat and, uh, tidy, तो जो घर था वो हमेशा जो है ना वो साफ सुथरा और जो है वो बड़ा सलीके के साथ जो है ना वो घर जो है वो हमेशा वैसा नज़र आया है, ठीक है। तो ये जहन में रखिएगा कि जब being plus v3 आएगा तो होने पर या जाने पर, किए जाने पर किसी भी काम के, ठीक है, वो काम उस जुमले में जो भी वर्ब होगा v3 होगा वो बताएगा कि क्या काम हो रहा है, ठीक है। तो उसके, उस काम के किए जाने पर जो है ना फिर नेक्स्ट है कि क्या हुआ, ठीक है। और जब having plus v3 होगा तो उसका मतलब ये होगा कि इस काम के करने के बाद फिर नेक्स्ट काम है, ठीक है। तो बस ये इतना सा है, इसको जहन में इतना ही रखिए, इसके वो उसमें ना जाइए कि ये पार्टिसिपल है या ये है या वो है। grammar की निटी में जाएंगे ना तो कंफ्यूज इसीलिए होते हैं। बस जहन में रखिए having आएगा तो ये कैस, ये जुमले की सेंस बनेगी कि इस काम के बाद ये वाला काम हुआ, और being आएगा तो इसका होगा कि इस काम के किए जाने पर फिर ये हुआ, ठीक है। बस ये जहन में रखें। ओके जी, कोई और कॉन्सेप्ट है जो आपको कंफ्यूज करता है आप, अ, कमेंट्स में पूछ सकते हैं, तो उसके लिए भी आपके लिए वीडियो लेसन्स आ जाएंगे। अल्लाह हाफिज़।